नमस्कार दोस्तों, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु विशेषज्ञ आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया के चैनल में आपका स्वागत है। कृपया हमें अपना स्नेह व सहयोग प्रदान करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। साथ ही अपने आत्मीय जनों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर करें। आपका जीवन मंगलमय हो। लाइक करें, शेयर करें। आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया, ज्योतिष, हस्तरेखा एवं वास्तु चैनल।
राधे राधे, जय श्री कृष्णा, नमस्कार। मैं आचार्य पंडित गिरीश बारोलिया। मित्रों, दो दिन पश्चात यानी 25 मार्च से नवरात्रि का त्यौहार प्रारंभ होने के लिए जा रहा है। इसी दिन से हिंदुओं का नव वर्ष भी प्रारंभ होता है। तो सर्वप्रथम आप सभी लोगों के लिए नवरात्रि पर्व की ढेर सारी शुभकामनाएं व नए वर्ष की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप लोगों का जीवन सुखमय हो, आप लोग खुश रहें, आपके जीवन में माँ हमेशा आपके लिए शक्ति प्रदान करे, आपकी हर मनोकामनाएं पूरी करे। मित्रों, नवरात्रि का पर्व एक बहुत ही विशेष पर्व होता है। इस समय बहुत सारी शक्तियाँ जो है आकाश में विचरण करती हैं और एक ऐसा पर्व है जिसमें हम यदि किसी की उपासना करते, किसी भी मंत्र का जाप करते हैं तो वह अन्य समय की अपेक्षा कई गुना ज़्यादा हमें लाभ प्राप्त करता है। गायत्री लघु अनुष्ठान से संबंधित कि नवरात्रि में गायत्री का एक लघु अनुष्ठान किस प्रकार से किया जाए, इसके बारे में हमने वीडियो डाले हुए हैं और बड़ी प्रसन्नता होती है कि नित्य जो है हमसे हम, हमारे पास में कम से कम 20-25 फ़ोन ज़रूर आते हैं और वो हमसे यह जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं कि आचार्य जी किस प्रकार से हमें लघु अनुष्ठान करना है। कई लोगों की ये भी इच्छा रहती है कि गायत्री के अलावा क्या हम शक्ति की उपासना भी कर सकते हैं, दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं, या माँ दुर्गा के ऐसे कौन सा मंत्र का जाप करें जिससे कि हमारी समस्त समस्याओं का हमें समाधान हो सके। तो आप सभी के आग्रह पर हम आज आपके लिए एक ऐसा क्लीम बीज मंत्र लेकर के आए हैं माँ काली का, माँ दुर्गा का, कि जिसे यदि आप जपते हैं इस नवरात्रि में तो फिर निश्चित रूप से आपके लिए आशातीत सफलता प्राप्त होगी। आपके मन में जो है <clears throat> सकारात्मक विचार आएंगे, आपके मन में शांति रहेगी, आपके हर कार्य पूर्ण होंगे, आपके शत्रु आपसे पराजित होंगे। कोर्ट कचहरी का चक्कर चल रहा है तो वो दूर होगा, शादी ब्याह नहीं हो रहा है तो वो आपकी समस्या का समाधान होगा। विद्या में यदि आपका मन नहीं लग रहा, पढ़ाई में मन नहीं लग रहा तो उसमें आपके लिए सफलता मिलेगी। इंटरव्यू इत्यादि यदि आप देने के लिए जा रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। जीवन से जुड़ी हर समस्या के समाधान आपको इस मंत्र के द्वारा मिलेगा। यह <clears throat> माँ दुर्गा का क्लीम बीज मंत्र है। और हम इसके अलावा एक और मंत्र बताएंगे जिसका इस मंत्र का यदि आप संपुट लगा करके उस मंत्र का यदि आप जाप करते हैं तो आपके लिए ढेर सारी जो है समस्याओं का समाधान प्राप्त होगा। तो सबसे पहले <clears throat> जो है शक्ति की उपासना का समय होता है, तो इस समय यदि आप शक्ति की उपासना करते हैं तो निश्चित रूप से आपके लिए बहुत सारी समस्याओं का आपका समाधान होगा। तो सबसे पहले माँ दुर्गा की स्तुति करते हैं। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मीरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु क्षमारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। तो मित्रों, माँ आपके लिए क्षमा भी करती है, माँ आपको विद्या भी देती है, माँ आपको मातृत्व भी दे देती है, माँ आपको शक्ति भी देती है। तो माँ दुर्गा की यदि आप उपासना करना चाहते हैं तो दुर्गा सप्तशती के पाठ भी आप कर सकते हैं। उसके अलावा यदि आप ज़्यादा आपके पास समय नहीं है, या तो आप चौबीस हज़ार जो हम मंत्र बता रहे हैं उसका यदि आप जाप करेंगे तो फिर बहुत, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इसमें सफलता प्राप्त होगी। और यदि आपके पास में समय नहीं है तो कम से कम तीन माला का आप नौ दिन तक नित्य तीन तीन माला का यदि आप जाप करते हैं तो फिर आपके लिए आशातीत सफलता प्राप्त होगी। तो मंत्र हम आपको बता देते हैं। एक मंत्र सिर्फ जिसमें क्लीम बीज मंत्र लगा हुआ है और दूसरा मंत्र इसी मंत्र में संपुट लगा करके इस दूसरे मंत्र का किस प्रकार से जाप किया जाए, दोनों मंत्रों में से जो आपको सुविधाजनक हो उस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। तो पहला मंत्र है ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडायै विच्चे। ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडायै विच्चे। ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडायै विच्चे। दूसरा मंत्र है सर्वमंगल मांगल्ये ऐं ह्रीं क्लीं शिवे सर्वार्थ साधिके चामुंडाय शरण्ये त्र्यंबके गौरी विच्चे नारायणी नमस्तुते। फिर से सुन लें। सर्वमंगल मांगल्ये ऐं ह्रीं क्लीं शिवे सर्वार्थ साधिके चामुंडाय शरण्ये त्र्यंबके गौरी विच्चे नारायणी नमस्तुते। ये दो मंत्रों में से आप किसी भी एक मंत्र का आप जाप कर सकते हैं तो निश्चित रूप से आपके लिए आशातीत सफलता प्राप्त होगी। तो मित्रों, आशा है आप इस मंत्र का भी आप <coughs> गायत्री मंत्र के साथ साथ इस मंत्र का भी आप लाभ उठाएंगे। इन्हीं कामनाओं के साथ में कि आपका दिन मंगलमय हो, आपकी नवरात्रि का पर्व आपके लिए बहुत ढेर सारी खुशियां लेकर के आए और नया वर्ष आपके लिए ढेर सारी खुशियां लेकर के आए। इन्हीं कामनाओं के साथ में हमें आज्ञा दें। नमस्कार, ओम शांति। मित्रों, यदि आप भी अपने जीवन में किसी समस्या से परेशान हैं, कोई समस्या से आप जूझ रहे हैं, पति पत्नी में आपसी मतभेद है, तलाक की स्थिति आ गई है, प्रेम संबंध में कहीं कोई परेशानी जा रही है, परिवार को लेकर के परेशान है, संतान को लेकर के परेशान है, संतान नहीं हो रही है, यदि हो गई है तो वो आपकी बात नहीं मानती है, कई प्रकार की समस्याओं से आप जूझ रहे हैं, व्यापार में उन्नति नहीं हो रही है, चलता हुआ व्यापार बंद हो गया है, नौकरी नहीं लग रही है, शादी नहीं हो रही है, प्रेम संबंध होगा कि नहीं होगा, इस समस्त जानकारी के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने का हमारा तरीका है कि हमारे जो दोनों नंबर स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं, ये दोनों व्हाट्सएप नंबर हैं। इसमें आपको अपनी जन्म कुंडली आपको भेजना पड़ेगी, यानी आपका नाम, जन्म तारीख, जन्म समय एएम है या पीएम है और जन्म स्थान। जन्म स्थान यदि छोटा है तो वहाँ का आप डिस्ट्रिक्ट प्लेस भेजें। <clears throat> उसके पश्चात में हम अपना यहाँ से अपना बैंक अकाउंट नंबर भेजेंगे, जो कि हमारी परामर्श शुल्क है ग्यारह सौ रुपया एक कुंडली देखने का, वह आपको पहले जमा करना पड़ेगी। उसके पश्चात हम आपको समय देंगे, उस समय पर आप हमसे अपने जीवन की जुड़ी हुई समस्त समस्याओं के समाधान के लिए आप हमसे बात कर सकते हैं। उस कुंडली के माध्यम से हम आपके जीवन से जुड़ी समस्त समस्याओं के समाधान के बारे में बताएंगे और छोटे छोटे से उपाय आपको बताएंगे जिसमें आपका एक भी रुपया खर्च नहीं होगा। <clears throat> तो संपूर्ण यदि आप अपने भाग्य को जानना चाहते हैं, संपूर्ण आप जानना चाहते हैं कि आपके जीवन में क्या होने के लिए जा रहा है, तो आप हमसे तुरंत अपना जो है मोबाइल उठाएं, व्हाट्सएप पर अपनी जो है डिटेल भेजें और उसके पश्चात हमारी जो परामर्श शुल्क है ग्यारह सौ रुपये आप उसको जमा करें। उसके पश्चात हम आपसे के जीवन में जुड़ी हुई हर एक समस्या के समाधान के बारे में बात करेंगे और छोटे छोटे से उपाय बताएंगे। यदि आप कुंडली बनवाना चाहते हैं तो उसका चार्ज हमारा इकतीस सौ रुपया है, जिसमें कुरियर चार्ज सम्मिलित है। तो उसके लिए यदि आपको कुंडली बनवाना है तो इस प्रकार की हम कुंडली बनाते हैं। ये देखिए, इस प्रकार की हम कुंडली बनाते हैं, ये कंप्यूटर के द्वारा निकलता है, दस पंद्रह पन्ने जिसमें अंक ज्योतिष भी रहता है। इसके पश्चात इसकी विशेषता ये है कि ये हम जो है लिख करके देते हैं। पूरे नवग्रह का पूरा ये जो नौ ग्रह हैं उनके बारे में पूरी विवरण जो है हम अपने हाथों से लिख करके देते हैं कि कौन सा ग्रह आपका जो है कहाँ पर बैठा हुआ है और क्या फल वो आपके लिए देने वाला है। आपके यदि बच्चे की कुंडली बनवाना चाह रहे हैं तो उसके कैरियर के बारे में हम आपको जानकारी देंगे कि उसके कैरियर का आपको कौन सा चयन करना चाहिए, उसकी नौकरी कब लगेगी, उस, उसको व्यापार करना चाहिए, नौकरी करना चाहिए, उसके जीवन में जो भी समस्या आएंगी वो सारी की सारी चीज़ें इसमें आपको जो है पूरा विवरण आपको मिलेगा। इसका चार्ज इकतीस सौ रुपया है, जिसमें कुरियर चार्ज सम्मिलित है। तो आप अपनी कुंडली भी बनवा सकते हैं, अपनी, अपने बच्चों की, अपने परिवार के किसी भी सदस्य की आप कुंडली बनवा सकते हैं। तो मित्रों, हमारा संपर्क करने का हमने आपको तरीका बता दिया। आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर जो है अपनी समस्याओं को भेज सकते हैं। छोटी मोटी कोई समस्या हो, गृह प्रवेश कब करना है, मुंडन संस्कार आदि कब करना, छोटी मोटी कोई समस्या हो तो आप हमारे व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं और जब भी हमें अवकाश मिलेगा हम निःशुल्क उसकी आपके लिए जानकारी दे देंगे। लेकिन यदि आपको अपना जन्मांक दिखाना है तो फिर आपके लिए जो है हमारी परामर्श शुल्क जमा करना पड़ेगी। आशा है मित्रों आप इसका जरूर लाभ उठाएंगे और हमें इसका एक बार अवसर जरूर देंगे। नमस्कार।